अध्याथ हमलावरोंने एक चाथ्र को गोली मार दी जिसके बाद हमलावर हत्यार लेराते हुए फरार हो गई फ़ी गोली लगने से चाथ्र गंबी रुप से घायल हो गया जिसके बाद घायल चाथ्र को अननफाननवेनज्दी की अस्पताल में भरतिक राय गया आपको बता दे कि घटना मेरट के थाना दिल्लीगेट शेदर के फैज ए इंट्रक कोलिज की है जहां ककसा 9 का छात्र अधनान स्कूल से छुटी होने के बाद अपने घर जा रहा था जैसे ही अधनान पार्किंग में पहुझा तभी पहले से घात लगा है अग्यात हमलावर महाब मुझूद थे जिसके बाद अधनान को टार्गेट करते हुए हमलावरों ने फाइरिंग शुरू कर दी इसके बाद पूरे कॉलिज में कोहराम मच गया जिसके बाद सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुझ गई क्राइम स्टोरी के लिए मेरट से सुरेश दईया की रिपोर्ट कि इसको हस्पिटल पहुचाए गया जहां पर टाक्टर ने बता एक स्टोपोली लेगी है हम लोग मुकदमा पंजीकित कर लिए हैं और सीग्रेश पे कारवाई कर दो अभी तक तो इसे परजनोंस बात हुई अभी कोई ऐसी रंजिस की बात नहीं आ रही है लेकिन इस पे परकार के जो एंगल हैं हम लोग इस पर जांस करके बहुत जल्दी रख्टा का खुलासा करेंगे और अभी तो विरुद कारवाई की जाएगे